देखे हम ओवर्राल पिक्चर देखेंगे अगर भारत का भारत और मॉल्डिव्स के कनेक्शन पिछले कुछ सालों में काफी इंप्रूम हो गये थे और पर्टिकुलर्ली कोविड के बाद ये पूरिजम वहाँ बढ़ा था तो आज की तारी में अगर हम लोग ओवर्राल हैं तो एक हडराबाद से कोचिन से हैं एक बैंगलोर से हैं डेली से हैं तो इस प्रकार अगर हम सारी फ्लाइटों की कैपैसिटी पकड़े तो लगबग हमारे पास 1200-1300 पैसेंजर्स की कैपैसिटी रोच की है जो बंबे से माले डारेक्ट चाहती है अब ओवर्राल इंपक हैं कि पॉसिबिटी है कि यह जो बारा पंद्रा सो पैसेंजर्स रोच के जाना आना होता है इसके अंदर एक ट्वेंटी टू थर्टी परसंट के उमीद कर सकते हैं बिजनस लॉस तो हम ट्रावलिजिंट्स को तो नहीं होगा मॉल्डिव ऐसे कंट्री को जरूर होगा क्योंकि लोग अपना डेसिनेशन बदल लेंगे बजाए कि मॉल्डिव के जाने के लोग प्रोबैबली आज की तारिंग में लक्षोधीप तो जैडी नहीं है पर बढ़ सकता है देखिए लक्षोधी पे भी आज की तारिंग में अगर देखो तो 36 दूइप है लगबग पर अब हमको उनको ड़लोप करना पड़ेगा अगाती एरपोर्ट है पर वहां पर होटल सुविधाय सब करनी पड़ेगी तो उसमें स्थोड़ा समय लगेगा पर य सेकडो आइलेंड्स है पर डेवलप्ड और इन्हाविटेड आइलेंड्स अब समझो अगलगबग तीस के आसपास है तो उमीद कर सकते हैं कि यहां के टूरिजम यहां बढ़ेगा जो लोग पहले जाये करते थे टूरिस्जम के लिए माधिर अभी क्या उनका माना जैसी कि तो एक कैंसलेशन की मुहिम सो शुरू हो जाएगी यह उमीद कर सकते हैं और जो एक्सपेक्टेशन था आज हमको एक्सपेक्टेशन था कि मॉल्डिव कम से कम भारत से बीस फ्लाइट डारेक्ट जाएगी उस पे रुकाउट आजएगे नया ग्रोथ नहीं हो पाएगा आज़ित लगेंगे हमने जो बुक किया है तो उमीद कर रहा हूं में 20-30 परसंट गैंसलेशन तो आएगा ही दूसरा फियर है कि फ्यूचर बुकिंग सब बंद हो जाएगी वो 30-40 परसंट तक कम हो सकती है यह उमीद जड़ादा है हम लोकों कि यह गलत काम हो जाएगा कम स